हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? गुड आफ्टरनून। आज मैं दोपहर से अपनी ब्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ और आज हम जा रहे हैं अपनी सासू माँ को छोड़ने। आई I mean भैया दूज का ही ब्लॉग है, पर ब्लॉग थोड़ा सा लेट आ रहा है इसलिए सॉरी। और ये देखिए साइड में मेरी सासू माँ बैठी है, बीच में शिवा है, मैं हूँ। मैं सीधा अपने मायके से आई थी और नीचे नीचे से ही होकर हम चले गए नए घर से होकर के। मैं पुराने घर अभी नहीं पहुँची हूँ, आगे मेरे हस्बैंड ड्राइव कर रहे हैं। और ये रास्ते में जहाँ भी कहीं मुझे अच्छा दिख रहा था वो मैं शूट कर रही हूँ। अपने ये शहर अभी हम पहुँच चुके हैं, तो जहाँ जहाँ मुझे अच्छा लग रहा था वो वो मैं शूट करती जा रही थी। अभी यहाँ से मम्मी जी का मायका लगभग 25-30 किलोमीटर की दूरी पर है, जो हमारा घर है वहाँ से। तो इसीलिए गाड़ी से मम्मी जी को छोड़ने जा रही हैं। वो उन्होंने बोला था कि वहाँ पे 2-3 दिन रुकूंगी फिर उसके बाद आऊँगी, तो इसीलिए हम उनको छोड़ने जा रहे हैं। ये दोपहर के लगभग 2 बजे के आसपास का टाइम है जब मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ। और ये जो अभी मैं दिखा रही हूँ आपको, ये हमारे शहर का ही थोड़ा सा पार्ट है ये जो भी दिख रहा है। और यहाँ पर बारिश भी लगी थी, इसलिए देखिए गाड़ी में आपको बारिश दिख रही है। शाम को हमारे यहाँ पर बहुत बारिश हुई थी, बस अभी भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी लगी थी। वैसे तो पहले मम्मी जी का प्रोग्राम स्कूटी पर जाने का था, पर उसके बाद ये बोला उन्होंने कि हाँ मैं गाड़ी में ही छोड़ दूंगा, तो इसलिए हम फिर गाड़ी में गए। और ये देखिए शॉप वगैरह भी यहाँ पर कुछ खुली थी, तो अभी मार्केट से होके ही जा रहे हैं। अभी हमने अपना आधा रास्ता भी तय नहीं किया है क्योंकि ये मार्केट अलग है और मम्मी जी के जो मार्क मायके वाली मार्केट है वो अलग जगह पड़ती है, तो इसीलिए अभी यहाँ पर ये शॉप में रुके थे, कुछ मिठाई वगैरह इनको लेनी थी तो यहाँ पर रुके थे। ये बहुत फेमस स्वीट्स मिठाई की जो दुकान है बहुत फेमस है यहाँ, तो मनाली तक इनकी, मनाली स्वीट्स इसे बोलते हैं, वहाँ तक उनकी डिलीवरी होती है जो मिठाइयों की है। तो ये देखिए ये हमारी लेक है सुंदरनगर की झील। तो अभी हम सुंदरनगर से थोड़ा सा आगे ही बढ़े थे कि यहाँ पर अचानक से हमारी गाड़ी रुक गई। जैसे थोड़ी सी चढ़ाई है यहाँ पर ना, फिर चढ़ाई चढ़ते चढ़ते ही गाड़ी अचानक से बंद हो गई। फिर ये इन्होंने स्टार्ट करने की काफ़ी कोशिश की बट ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। उसके बाद काफ़ी देर फिर इधर उधर पता किया मैकेनिक का, फिर वो मैकेनिक लाने गए। काफ़ी टाइम हमें हो गया यहाँ पर। बस ऐसा पहली बार हुआ, इससे पहले कभी भी गाड़ी बंद नहीं हुई थी इस तरह से। तो अभी फिर कहीं काफ़ी देर आधे घंटे के बाद इनको मैकेनिक जाके मिला, फिर उन्होंने गाड़ी चेक किया, बोलते गाड़ी की बैटरी थोड़ी सी वीक है। फिर फाइनली हमने तो सोचा था यहाँ से अब आगे नहीं जा पाएंगे, तो मम्मी जी बोल भी रहे थे कि चलो वापस ही चलते हैं, पता नहीं फिर हमने बोला कि जैसे आए हैं उनको वैसे कभी टाइम नहीं लगता और होता ही है कि एक जगह आदमी रह रह के फ्रस्ट्रेट हो जाता है, तो इसलिए हमने बोला आप जाओ, जा रहे हैं तो वापस फिर से यहाँ से चल पड़े। उसके बाद मम्मी जी को छोड़ने, तो ये आगे बस यहाँ से थोड़ा जो सुंदरनगर से थोड़ा ही दूरी पर अभी हम निकले थे तब हमारी गाड़ी रुक गई थी। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये प्लेन एरिया है जो हमारे हिमाचल का जो प्लेन एरिया है, नीचे बल एरिया इसे बोलते हैं, यहाँ पर प्लेन देखिए
हाँ मम्मी जी को तो हमने छोड़ दिया ना यहाँ, अब हम जा रहे हैं वापस।
जब
बच्चा बच्चा बोलो शिवा, बच्चा बच्चा।
बच्चा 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 बच्चा
तो अभी छोड़ने के बाद वापस हो रहे हैं और वापसी में ये देखिए मंदिर मैं आपको दिखा रही हूँ। ये मम्मी जी ने ही मुझे बताया था, उनके मायके में ही है, पास में ही ये मंदिर है, बाला सुंदरी का मंदिर है, बहुत बड़ा। यहाँ पर धाम वगैरह भी जैसे खिलाते हैं, जैसे किसी की शादियाँ या कुछ फंक्शन वगैरह होता है तो इस तरह से यहाँ पर खिलाते हैं। और अभी यहाँ पर रुके थे, थोड़ा सा गाड़ी हमें देखनी थी, कोई और गाड़ी जैसे लेने की सोच रहे थे, अभी तो पता नहीं ली जाएगी या नहीं, बट अभी सोच रहे थे तो बोलते गाड़ी की कोटेशन ले लेते हैं यहाँ पर। तो थोड़ी देर यहाँ पे रुके, देखिए दे रहे थे डेमो, देख रहे थे हम एक्स यू वी थ्री हंड्रेड गाड़ी देख रहे थे ये। तो बस थोड़ी देर यहाँ पे गाड़ी की हमने कोटेशन ली, इनसे जो खड़े हैं वो हमें बता रहे थे गाड़ी की कोटेशन की, और ये किस इसी गाड़ी पे बता रहे थे जिसे वो ऑलरेडी परचेज हो चुकी थी, किसी ने ख़रीद ली थी ये वाली गाड़ी। तो अभी बस यहाँ पर देखिए इनसे कोटेशन ले रही हैं और अब हम यहाँ से चल पड़ेंगे थोड़ी देर में ही।
फिर से हो गई गाड़ी खराब, आज तो परेशान ही हो गए, पता नहीं
चाट लेके आ गई बहुत ठंडे बाहर।
चाट लेके तो आई, लेकिन गाड़ी हमारी फिर से खराब हो गई, पता नहीं फिर से इसको प्रॉब्लम आ गई, एकदम से ही बंद हो, हो जा रही है अभी, पता नहीं क्या हो गया।
मम्मा
और अभी शाम के सवा पाँच हो रहे हैं, अभी हम बहुत दूर हैं, तो अभी हमें घर भी पहुंचना है। मम्मी जी को तो छोड़ दिया, पापा मैकेनिक बुलाने गए हैं, मम्मी जी को तो हमने छोड़ दिया मायके में, पर आज सच में बहुत परेशान हो गए हैं, पता नहीं।
पापा पता नहीं कहाँ गए।
अभी थोड़ी सी दूर बोला था कि यहाँ थोड़ी दूर आगे मैकेनिक मिल जाएगा, यहाँ से पूछा था हमने ना, तो उन्होंने बोला था ऐसा यहाँ ठेले वाले खड़े थे, तो मैंने शुभी को बोला आप ऐसा करो चाट ही खा लो तब तक, नहीं तो बच्चे परेशान करेंगे, परेशान हो गए आज।
मेरे अपने पैसे थे वो।
ऐसा तो मेरी थी मैंने नहीं लिए।
चलो हाँ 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 ठीक है। चलो ठीक है।
जल्दी दो ना।
तो फिर से यहाँ पर देखिए मैकेनिक आया, उन्होंने फिर से देखा, बोलते इन्होंने भी वही बोला जो सुबह बोला था कि बैटरी वीक है इसकी।
सैनिटाइज सैनिटाइज।
तो सुबह कुछ इंजन की वार्निंग भी आ रही थी, वो काफ़ी देर तक रही, तो उन्होंने फिर से उसका पीछा किया, फिर फिर से दिखाया, बोलता थोड़ी देर के बाद चली जाएगी इस, इसकी वार्निंग। तो अभी देखिए चेक कर रहे हैं गाड़ी को फिर से, अंधेरा और अंधेरा हो रहा है। मुझे सबसे ज़्यादा टेंशन इस बात की हो रही थी कि बच्चों के साथ हम कब पहुंचेंगे। यहाँ से फिर से हम निकल गए, पर बीच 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 में थोड़ा सा जाम लगा था तो एक बार फिर से गाड़ी रुक गई थी, बट फिर से यहाँ से पता नहीं अभी घर तक क्या होगा। अभी हम सिर्फ मार्केट से ही गुजर रहे हैं। ये सुंदरनगर की मार्केट मैं आपको दिखा रही हूँ जहाँ से हम अभी जा रहे हैं। तो अभी इस उसके बाद तो नहीं रुकी, यहाँ तक तो नहीं रुकी है गाड़ी, बट पता नहीं आज दिमाग में ऐसा ही लग रहा था कि पता नहीं घर पहुँच पाएंगे या नहीं।
फाइनली हम पहुंच चुके हैं घर। ये उस दिन का ब्लॉग नहीं है, उसे नेक्स्ट डे मैं ये ब्लॉग बना रही हूँ क्योंकि पिछले कल इतना टाइम नहीं लगा था कि मैं वीडियो बनाऊं, क्योंकि उसके बाद मैंने गाय से भी दूध निकाला। पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे यही लग रही थी कि पता नहीं हम पहुंच पाएंगे घर की नहीं पहुंच पाएंगे, पर फाइनली पहुंच ही गए घर। आज जैसे थकान सी लग रही है ना, आंखों में डार्क सर्कल भी ज़्यादा लग रही हैं, तो ये शिवा नहीं सो रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है उसको एक दो दिनों से, तो वो नहीं सो रहा है, इस वजह से थोड़ा थकान सी लग रही है। पर उसके बाद तो गाड़ी कहीं भी नहीं रुकी, फिर घर पर ही रुकी गाड़ी। तो ये था कि जैसे फैमिली के साथ ना बहुत बड़ी मतलब दिक्कत हो जाती है, जैसे बच्चे ज्यादा परेशान करते हैं कि ऐसा ना हमारे साथ पहले भी हो चुका है। जब हम यहाँ से ज्यूरी के लिए गए थे पहले, जब हम यहाँ हस्बैंड के साथ जब हम गए थे तो उस टाइम भी आ, मतलब यहाँ से तो हम अपने देवर की गाड़ी में गए थे।
लास्ट टाइम बोलना पहले की बात
हाँ लास्ट टाइम जब हम गए थे, अभी तो नहीं गए, लास्ट टाइम ही गए थे।
जब भी गए थे लास्ट टाइम।
हाँ उसके बाद मतलब वो, वो जो मेरे देवर होते हैं वो उससे पचास किलोमीटर आगे जाना था हमें, तो वहां से हमें हमने गाड़ी आ रही थी मतलब हमें लेने के लिए, तो उस गाड़ी में गए और आधे रास्ते में क्या हुआ, अभी आधा ही रास्ता तय किया था हमने, मैं पच्चीस किलोमीटर तक चली गई थी वो गाड़ी, अभी पच्चीस किलोमीटर और थी तो वहां पे हमारी गाड़ी खराब हो गई। खराब क्या मतलब उसका टायर पंचर हो गया, फिर वहां पे फंस गए। और रात का टाइम था, कोई भी इतनी सारी लिफ्ट भी मांगी गाड़ियों से, पर बट कोरोना के चक्कर में ना कोई लिफ्ट भी नहीं दे रहा था हमें। उस टाइम तो बच्चों ने भी इतना परेशान किया कि शुभी भी रोने लग गई थी और शिवा भी रोना, क्योंकि तंग हो गए थे बहुत। और फिर ना कोई लिफ्ट दे रहा था, कोई भी किसी को ऐसे ले जाना नहीं ले जा रहे थे, मतलब कोई भी लिफ्ट दे के गाड़ी को इतनी सारी।
टैक्सी नहीं ले जा रहे थे यार, टैक्सी वाले।
हाँ टैक्सी कहाँ से, वो तो इतना सुनसान इलाका था वहां पे, ना आगे कुछ ना पीछे कुछ, बिल्कुल जंगल में।
नहीं, टैक्सी वाले भी आ रहे थे ना, वो भी नहीं दे रहे लिफ्ट।
हाँ मुझे तो इतना डर लग रहा था उस दिन, पर बता नहीं पाई कि अजीब सा डर, मतलब अजीब सी फीलिंग हो रही थी कुछ। फिर उसके बाद वो ड्राइवर, फिर किसी मतलब बड़ी मुश्किल से उस उस ड्राइवर को ही किसी की लिफ्ट मिली। फिर जहाँ पे हमारा स्टेशन था वहां पे वो गया, फिर उसने दूसरी गाड़ी लाई वहां से, और उस दिन हम पहुंचे हैं रात को दो बजे अपने क्वार्टर। तो सोच लो आप, बस मैं इस बार भी मेरे दिमाग में ऐसा ही आ रहा था कि बस उस दिन की तरह आज होने वाला है फिर से। पर उसमें इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी गाड़ी में, बैटरी की थोड़ी सी दिक्कत थी जो काफ़ी टाइम से होता है ना, जैसे गाड़ी नहीं चलती है, खड़ी रहती है, तो फिर उस वजह से हो जाता है कि हुआ भी अचानक से पहली बार ही उसी गाड़ी के साथ ऐसा हुआ, <laughs> उससे पहले नहीं हुआ था। पता नहीं इनका हाथ साफ नहीं है कि क्या है, कुछ ना कुछ दिक्कत तो है, क्यों बेइज्जती सौ बात की एक बात की हाँ घर पहुंच गए सेफ, क्योंकि मुझे लग रहा था ऐसा कि कहीं बीच रास्ते में अब गाड़ी खराब हो गई। ऊपर से सुब्बी भी बहुत ये कर रही थी कि हाँ पता नहीं अब पहुंचेंगी या नहीं पहुंचेंगी। और मेरे दिमाग में एक टेंशन और थी कि अभी मुझे गाय से दूध भी निकालना है घर जाके, जैसे मम्मी जी घर पे होते हैं तो इतनी टेंशन नहीं होती, पर फिर था कि मुझे अभी गाय से दूध भी निकालना है, वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी एक। और उस दिन रात को हम पहुंचे थे, मतलब कल रात को पहुंचे थे साढ़े आठ के आसपास, हाँ ऐसे पहुंच गए थे, साढ़े आठ नौ बजे के आसपास पहुंचे उन्हें। फिर चलो फाइनली पहुंच, एक बार फिर से बंद हो गई थी वो गाड़ी, पर फिर उसके बाद नहीं हुई बंद, फिर घर पहुंच ही गए मतलब। चलिए ठीक है, तो बस अंत भला तो सब कुछ भला, पहुंच गए फाइनली वापस तो वो ठीक है। ठीक,
आज जाके बैटरी चेंज करा ली है।
हाँ अब तो बैटरी चेंज करवा ली है उसकी, जैसे बोला था उन्होंने कि बैटरी चेंज करवानी पड़ेगी उसकी, तो बैटरी चेंज हो गई है, अब ठीक है सब कुछ। सो चलिए आज का ब्लॉग कर रही हूँ मैं यहीं पर ही खत्म। मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं कि अपना बहुमूल्य टाइम देने के लिए, देखो मियाँ मुंह छुपा के बैठे, बोले अपने बहुमूल्य टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दर्शकों का।
चलिए आज का ब्लॉग कर रही हूँ मैं यहीं पर ही खत्म। I hope आपको मेरे ब्लॉग पसंद आ रहे होंगे। सो, कैसे लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।